दोस्तों नमस्कार। आज हम आपके साथ साझा करेंगे एक दुनिया समानांतर पुस्तक से khoi hui dishayen कहानी, जो कमलेश्वर जी ने लिखी है। ये कहानी है शहरीकरण की, शहरों में रहने वाले मध्यम वर्ग की, उस मध्यम वर्ग की परेशानियों की, और सबसे बड़ी परेशानी वो है अकेलापन। अकेलापन और पहचान का संकट, कि वो सब कुछ जानता है लेकिन उसे कोई नहीं जानता है। वो सबको पहचानता है पर वो किसी के द्वारा पहचाना नहीं जाता है। कहानी की शुरुआत होती है चंदर जो कनॉट प्लेस के रेलिंग पर खड़ा है और वो आते जाते हुए लोगों को देख रहा है। सुबह से शाम हो गई है और अपने पूरे दिन के बारे में सोच रहा है कि आज पूरा दिन क्या किया मैंने। तभी अचानक उसे ख्याल आता है कि सुबह से वो तो केवल एक प्याला कॉफ़ी पीकर निकला हुआ है और कुछ खाया भी नहीं। जैसे ही वो सोचता है उसको भूख लगना शुरू हो जाती है। तब वो महसूस करता है कि भूख का सीधा संबंध आपके दिमाग से है। अगर आप भूख के बारे में सोचते हैं तो भूख ज़्यादा लगती है। तो वो कुछ खाने पीने के बारे में सोचता है। फिर वो दिल्ली के बारे में, दिल्ली के जीवन शैली के बारे में, यहाँ भागती दौड़ती जो ज़िंदगी है उसके बारे में सोचने लगता है। सोचता है कि यहाँ सड़कें तो हैं लेकिन वो कहीं जा नहीं सकता है। यहाँ मकान तो हैं पर हर मकान के आगे कुत्ते से सावधान लिखा हुआ है। वो लोगों को जानता तो है पर पह-, पहचानता तो है पर जानता नहीं है। लोग उसे जानते हैं, पहचानते नहीं हैं। इन तमाम अंतर्द्वंद और द्वंद्वों से घिरा हुआ वो सोचते रहता है। फिर उसे याद आता है कि घर पर जाऊंगा तो उसकी पत्नी है निर्मला, वो उसका इंतज़ार करती होगी। घर पे जाऊंगा तो वहाँ भी तो एक मेहमान की तरह बैठना पड़ेगा। उसका मन होता है कि वो घर पे जाए और पत्नी को बाहों में ले, लेकिन पत्नी घरेलू कुछ कामों में व्यस्त होगी। मिसेस गुप्ता आई होंगी और पत्नी पूछेगी कि खाना लगाऊं, अब थक गए होंगे। फिर वो एक फॉर्मल तरीके से कहेगा कि हाँ ठीक है, थक गया हूँ, लेकिन अपने मन की बात वो नहीं कर पाएगा। खाने वाली बात सुन करके मिसेस गुप्ता वहाँ से चली जाएंगी और फिर उसकी पत्नी दैनिक क्रियाकलाप में लग जाएगी। फिर वो खिड़की का पर्दा हटाएगा, चिपकाएगा और जो सामने बिशन कपूर रहते हैं उनके बारे में सोचेगा कि अगर उनके सिगरेट का छल्ले निकल करके आ रहे हैं, इसका मतलब कि वो आदमी घर पे है, अगर नहीं आ रहे हैं तो आदमी घर पे नहीं है। वो किसे जानता है? बस बिशन कपूर का तो नाम ही सुना है।
वो घर के पर्दों को जानता है, घर की पत्नी को जानता है, उसके तकिए, उसके कपड़े, सब कुछ जानता है। ये सब कुछ सोच रहा है वो कि आखिर घर पे जाऊंगा तो चुपचाप उसे कुर्सी पर बैठना पड़ेगा, क्योंकि सारा सामान अस्त व्यस्त होगा और पलंग पर कपड़े फैले होंगे, चुपचाप बैठना पड़ेगा उसे। फिर वो सोचता है कि उसे जो सामने वाले जर्नलिस्ट रहते हैं बिशन कपूर, उनके बारे में उनका केवल नाम छोड़कर और कुछ नहीं पता है। बगल में कौन रहता है उसे कुछ नहीं पता है, और बगल वालों को भी उसके बारे में नहीं पता है। कनाट प्लेस में लॉन है खुला हुआ, पेड़ है, और वो हर एक पेड़ तन्हे है, तन्हा है। जिस तरह से हर एक पेड़ तन्हा है, उसी तरह वो भी तो एक तन्हा है और तन्हाई का जीवन जी रहा है। पता नहीं उसे अकेलापन क्यों घर करने लगा है, और उसे इलाहाबाद याद आने लगता है कि इलाहाबाद में खुले बाग बगीचे हैं, उसके लोग जानने वाले हैं, पहचानने वाले हैं, वो लोगों को जानता है, उसके दूसरे लोगों के घर में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है वो सब जानता है। लेकिन यहाँ पर कौन पहचान रहा है उसे? यही सब सोचते रहता है। तभी उसका दोस्त आनंद आता है। वो दूर से दिखाई देता है आता हुआ, तो आनंद के बारे में सोचता है कि आनंद तो आएगा तो औपचारिक तरीके से पूछेगा कि और तुम्हारा क्या हालचाल है, कैसे हो, तुम्हारी जुल्फ़ें बड़ी अच्छी लग रही हैं, आजकल तो तुम लड़कियों पर जुल्म ढा रहे हो। और जैसे ही वो ये सब सोचता है वैसे आनंद उसके पास आ करके ये बात कह भी देता है कि अरे तुम्हारी जुल्फ़ें बड़ी अच्छी लगती हैं, तुम तो जुल्म ढा रहे हो। आनंद जब उसके पास आता है तो कहता है चलो कुछ खाया पिया जाए। आनंद भी रेडी हो जाता है, कहता है कि ठीक है चलो चाय पीते हैं, ये तुम्हारा कुछ और पीने का इरादा है क्या? नहीं, कुछ इरादा नहीं है। अच्छा आनंद सुनो, मुझे कुछ पैसे चाहिए थे। आनंद कहता है कि अरे भाई रुको, अभी मैं उसका व्यवस्था करके अभी लाता हूँ तुम्हारे लिए पैसे। तुम पैसे मांग दिए और मेरे होते हुए। फिर आनंद चला जाता है और ये चंदर को मालूम रहता है कि आनंद आने वाला नहीं है और आनंद आता भी नहीं है। तो शहरी जीवन का एक अलग पहलू ये भी है कि यहाँ पर लोग किस तरीके से औपचारिक तरीके से मिलते हैं और आत्मीयता का नाम नहीं है। फिर उसे याद आता है कि इलाहाबाद में, हाँ, बीच में वो बस स्टॉप पे जाता है कि अब चलते हैं घर, बहुत सोच विचार कर लिए। बस स्टॉप पे पीली पत्तियां बिखरी पड़ी हैं। उन पीली पत्तियों पर वो कदम रखता है तो पीली पत्तियों, सूखी पीली पत्तियों से चर चर की आवाज़ आती है। तो वो फ्लैशबैक में चला जाता है और याद आता है किसी तरह से वो इंदिरा के साथ इलाहाबाद के पार्क में घुमा करता था। इंदिरा की वो बात याद आ जाती है कि चंदर तुम क्या नहीं कर सकते, चंदर तुम कर सकते हो।
वो इंदिरा से कहता है कि नहीं इंदिरा, मैं नहीं चाहता कि तुम मेरे साथ रह करके अपना भविष्य बर्बाद करो, क्योंकि मेरी ज़िंदगी तो खाना बदोशों की ज़िंदगी है, आज यहाँ कल वहाँ। मैं तुम्हें वो स्थायित्व तो नहीं दे पाऊँगा। चंदर ऐसे मत कहो, तुम जिस भी परिस्थिति मुझे रखोगे मैं खुश रह लूँगी, मैं तुम्हारे साथ रहूँगी। बस तुम चाहे खुशी रखो या दुखी रखो, मेरे लिए ये इम्पोर्टेंट नहीं है। मेरे लिए इम्पोर्टेंट ये है कि तुम मेरे साथ हो। तुम अगर मेरे साथ हो तो फिर दुनिया की किसी भी परिस्थिति में मैं रह सकती हूँ। वो इंदिरा को समझाता है। तभी बीच में इंदिरा उसकी डायरी ले लेती है, कहती है कि अच्छा क्या लिखा है तुमने। वो इंदिरा को डायरी दिखाता है। इंदिरा कहती है कि अच्छा ठीक है, अब ऐसा करो, अब ये डायरी तुम्हें कल मिलेगी। वो कहता है नहीं नहीं, डायरी मुझे अभी चाहिए। नहीं, डायरी तुम्हें कल ही मिलेगी, कम से कम इसी बहाने तो तुम मुझसे कल मिलने आओगे। ठीक है। फिर वो कल मिलते हैं और इंदिरा उस पर कुछ लिखी रहती है। इंदिरा का लिखा हुआ वो पढ़ता है और काफ़ी भाव विभोर हो जाते हैं दोनों। फिर एक दूसरे को बहुत प्रेम भरी निगाहों से देखते हैं। फिर कहानी आगे बढ़ जाती है चंदर की सोच में। वो भी फ्लैशबैक में सोच रहा है। तो फिर वो सोच रहा है कि एक दिन इंदिरा आती है और कहती है कि चंदर तुम सब कुछ कर सकते हो, कर सकते हो। लेकिन उसके बाद जब इंदिरा मिलती है तो अपने पति के साथ मिलती है। वही इंदिरा जो कहती थी कि मैं तुम्हारे साथ किसी परिस्थिति में रह सकती हूँ, अब अपने पति के साथ मिलती है तो अपने पति से परिचय कराती है कि चंदर को तो हर चीज़ से एलर्जी है, हंसी मजाक चल रहा है। चंदर अगर दो चम्म-, चम्मच से चीनी ज़्यादा लेगा तो इसकी गला खराब हो जाती है, इसका गला खराब हो जाता है। ये चाय में दो चम्मच से चीनी ज़्यादा ले ही नहीं सकता है। अब उसे याद आता है कि कम से कम इंदिरा तो मेरे बारे में जानती थी और इंदिरा भी तो दिल्ली में ही है। अचानक उसको मन करता है कि हम इंदिरा से मिलने चलते हैं। फिर वो इंदिरा से मिलने चला जाता है। जब वो इंदिरा से मिलने जाता है, इंदिरा उसे बैठाती है, अरे आज इधर कैसे चले आए, अभी बैठो थोड़ी देर, पति भी मेरे आ, आते ही होंगे। तो वो पूछता है, इंदिरा पूछती है कि अच्छा बताओ, चाय में चीनी कितना लोगे? चंदर मन ही मन कुड़ जाता है कि ये तो मुझे जानती थी, ये मुझसे पूछ रही चाय में चीनी कितना लोगे? वो कहता है कि दो चम्मच।
और चुपचाप इंदिरा डाल देती है। ये भी नहीं कह रही तुम बदल गए कैसे, इससे तुम तो ऐसा नहीं थे, ऐसा कुछ नहीं पूछती है और चुपचाप डाल देती है। अब चंदर को ऐसा लगता है कि वो चाय नहीं जहर का घुट पी रहा है। किसी भी तरह से उसका मन जो बेचैन हो गया है और ऐसा लग रहा है कि जल्दी से बातें ख़त्म हो, चाय ख़त्म हो और वो तोड़ ताड़ कर सब कुछ भाग जाए यहाँ से। क्योंकि एक शख्स था दिल्ली में जो उसे पहचानता था, जानता था, जो अनौपचारिक था, जो हर तरह से उसे जानता था, वो भी आज वैसा नहीं है। उस शहर की जो अकेलापन है चंदर को भीतर से कचोटता है, उसे काटता है और भाग जाना चाहता है। फिर वो जल्दी से वहाँ से निकल जाता है। अब वो अपने घर पहुँचता है। निर्मला उसका इंतज़ार करते रहती है। निर्मला पूछती है कि आज देर हो गई बहुत, थक गए होंगे ना? हाँ तो आप बैठिए, कुछ खाना लाऊं? कहता है नहीं, मैं भूख नहीं है। क्यों, आज सुबह में भी नहीं खाए थे और आज कुछ दोपहर में खा लियो क्या? कहता है हाँ खा लिया हूँ। फिर वो इंदिरा से बातें करता है, सॉरी निर्मला से बातें करता है और वो उसको बहुत गहरी निगाहों से देखता है कि निर्मला मुझे जानती तो है, पहचानती तो है। निर्मला को अपने बाहों में पकड़ता है। कुछ देर तक वो पकड़ उष्म रहती है, फिर वो पकड़ वो जब जकड़ में बदल जाती है तो निर्मला धीरे धीरे छुड़ा करके वो किनारे सो जाती है। अब वो किनारे सो जाती है तो फिर वो करवट लेकर दूसरे तरफ मुंह करके सो जाती है, क्योंकि वो सुबह की थकी हुई रहती है, वो भी दिन भर का घरेलू काम करके। और चंदर उस अंधेरे में ही निर्मला को देखता है कि निर्मला तो मुझे जानती है, ये कपड़े तो मुझे जानते हैं, ये किराए का घर जिसमें मैं रहता हूँ वो तो मुझे जानता है। और वो किराए का घर भी उसे अपना लगने लगता है। वो अपने मन को संतोष देता है कि हाँ चलो कोई तो है मुझे जानता है। फिर इन्हीं सब बातों विचारों में सोचते सोचते वो सो जाता है। अचानक से जब दो बजे की घड़ियाल बजता है, बाहर घंटा बजता है दो बजने का, तो वो उठ जाता है और निर्मला को जगा के पूछता है, निर्मला तुम मुझे जानती हो, तुम मुझे पहचानती हो? निर्मला तुम मुझे जानती तो हो, पहचानती तो हो? और निर्मला पूछती है कि सब ठीक तो है, क्या हुआ, सब ठीक तो है?
अब इतना निर्मला का पूछना था कि चंदर निर्मला को ताकते रह जाता है। वो निर्मला की आंखों पर कुछ खोजते रह जाता है। वो चाहता है कि निर्मला कह दे कि हाँ मैं तुम्हें जानती हूँ, हाँ मैं तुम्हें पहचानती हूँ, हाँ मैं तुम्हें बहुत करीब से जानती हूँ, हाँ मैं तुम्हें पहचानती हूँ। लेकिन वो उसकी आंखों पर ऐसे ताकते रह जाता है, कुछ खोजते रह जाता है। शायद वो अपनी पहचान खोज रहा है, शायद वो खोज रहा है अपने आप को इंदिरा में, निर्मला में, आनंद में, कनॉट प्लेस पे और दिल्ली के दूसरे जगहों पे। वो अपने आप को खोज रहा है, वो ढूंढ रहा है इस शहर में जहाँ पर वो गायब हो चुका है, जहाँ पर वो गायब हो चुका है, गायब हो चुकी है उसकी मस्ती, गायब हो चुका है उसका आनंद, गायब हो चुकी है उसकी अलहड़पन। शायद चंदर खो चुका है। कमलेश्वर की ये कहानी हर शहर में रहने वाले उन लोगों की है जो अपने घर से, अपने घर वालों के लिए, अपने मंजिल के लिए, अपनी महत्वाकांक्षाओं के लिए दूर भाग के रहते हैं। वो पहचान को छुपा के रखते हैं पहचान बनाने के लिए, क्योंकि पहचान बनाने के लिए कई बार पहचान छुपाना पड़ता है। वो अपने अस्तित्व को मिटा के रखते हैं अस्तित्व बनाने के लिए। कमलेश्वर की यह कहानी मध्यम वर्ग के चरित्र चित्रण करती है, उसकी सपनों, उसके महत्वाकांक्षाओं, उसकी आशाओं, उसकी विडंबनाओं, उसकी मजबूरियों और उसकी जीवन के यथार्थ को चित्रित करती है। दोस्तों, ये कहानी आपको जैसी भी लगी हो अच्छी लगनी चाहिए। और एक दुनिया समानांतर, ये चूँकि ये हिंदी साहित्य के सिलेबस में है तो मैं इसकी कहानी आपके साथ साझा करता रह रहा हूँ। और भी कहानियाँ इसमें मैं आपके सामने लाऊंगा, और भी किस्से, कहानियाँ और किताबों के बारे में बातें करूँगा। पढ़ते रहिए, लिखते रहिए और बने रहिए UniExams IAS के साथ।